Hello my dear students, I hope you are fine तो बच्चो, you know that आपका चैप्टर चल ला है Body Moments वाला जिसमें हमने Skeletal और उसके अलग जो Parts है, Booms के, Skeletal के वो हमने देखी है ना तो इसी में हम पढ़ रहे हैं आगे Cartilage, ओके, तो cartilage क्या होती है तो जरा देखी है इस कान को आप देख रहे हो है ना तो ये cartilage क्या होती है ये जो soft हड़ियां होती है कान के पैस आप देखते हो यानि flexible bones होती है एक तरह से है ना, तो उनी को हम कहते है Cartilage तो डिटेल से पढ़ते हैं देखो Most of the skeletal Skeleton consists of hard wounds, ठीक है? यानि हमारी जो skeletal होता है ना, हमारा जो body होया है उसमें ना, दो तरह की bones होते हैं एक तो होता है hard bone और एक होता है soft bones, ठीक है? तो जो soft bones होती है ना, उनी के बारे में हम डिटेल से बढ़ रहे हैं However, फिर भी at some places in the skeleton there is a material which is not as hard as bones माला, वो इतना hard नहीं होता which can be bent माला, और वो flexible होता है उसको मोड़ा जा सकता है यानि ऐसी हड़ियां चिनको मोड़ा जा सके ठीक है? यानि moldable होती है वो it is called cartilage तो इनी soft bones को हम कहते हैं cartilage ठीक है? अब आप सोच रहे होंगी सार ये soft bones कहाँ पाई जाती है है न? तो यह आँ पर diagram दे रखा है, photo दे रखा है picture दे रखा है, तो यहाँ पर आप आपने कान को यह आप feel करके देखो, मोड़ के, देखो वो मोड़ जाएगा है न? यहाँ से यह जगे से है न? ऐसे करके यहाँ पर एक पतले सी कोई कटलेश नहीं हुते है यहां पर कुई कुई कटलेश नहीं होती है लेकिन जो उपर की साथ चो पिंणा होता यहां पर हैए-डby होyalight,- सब्सक्राइ़ और मिलाय मशर फ्लक्सिबल होती है है न तो कटलेश ata सो करने एला मिलाय रिखं़ हे लेकिंतिए है यह क्या लगए रहा टी एच विए जो दो most of the skeleton is made of bones यानि हमारा जो skeleton है उसका जातर पार्ट जो है वो bone से बना रहता है but it has some cartilage too लेकिन इसमें कुछ cartilage भी होते हैं cartilage यानि soft bones भी होते हैं cartilage is a firm but flexible material found at some places in the skeleton यानि कुछ flexible material की तरह होता है cartilage is much softer than bone जाके bone से ज़्यादा soft होता है cartilage can be bent without breaking उसको मोड सकते हैं लेकिन वो तूटेगा नहीं वो जो हड़ी है वो मुड़ जाती है आराम से लेकिन वो तूटती नहीं है if in fact in fact क्या होता है वास्तम में cartilage is a kind of softer and elastic यानि रवड की तरह ठीक है bone elastic होती है softer होती है cartilage is present in the following places in our body अब आप सोच रहे होंगे cartilage कहां कहां पाई जाती है है हमारे body में तो चरह देखते लें cartilage is present in the pinna of ears ठीक है इसको pinna कहते है आप है ठीक है upper part of the ear जो हमारा कान है उसका upper part यह जो ऊपर का वाला जो है इसको कहते है pinna यहापर जो लिखा हुआ अब है पिनna contains cartilage ठीक है दूसरा है cartilage is found at the end of nose जो हमारी नाक होती है न वहाँ पर भी cartilage होती है ठीक है cartilage is found on the end of the bones where they meet one another at joint क्या लग रहाए फिर से बढ़ते हैं cartilage is found on the end of the bones हड़ियों की end points पर यह cartilage पाई जाती है जहाँ पर क्या होती है दो हड़ियां आपस में connect होती है joint होती है ठीक है they meet one another at joint ठीक है आगी joints पढ़ेंगे तो joints की बीच में भी cartilage पाई जाती है cartilage is also present यानि cartilage disc between the vertebrate of backbone तो backbone जो है हमारी जो रीड़िगी हड़ियों होती है उसमें भी यह cartilage पाई जाती है ठीक है आगे देखो the upper part of our ear is called pinna and the lower part is called ear lobe यानि जो lower part को कहते हैं ear lobe कहते हैं और upper part को pinna कहते हैं यह pinna है यह हमारा ear lobe होता है ठीक है और यह पूरा जो है क्या होता है ear होता है यानि कान होता है आपका if we press the pinna of our ear and the ear lobe between our fingers ठीक है इस तरह से इसको मोडेंगे ऐसे करके turn by turn मतला पहले इसको देखो फिर इसको ऐसे करके we will find that the pinna is harder contains cartilage तो pinna जो है उसमें थोड़ा सा harder bones होती है ठीक है मतला यह जो है इसमें तो होती नहीं है इसमें ऐसे थोड़ा सा heavy होती है ठीक है hard होती है थोड़ी से तो pinna यानि अपर part of the ear contains cartilage cartilage gives support and shape to the ear cartilage का करता है हमारे कान को क्या देता है एक proper shape देता है और एक क्या देता है support provide कराता है और shape देता है उसको cartilage is flexible that is why we can bend the pinna है flexible होती है जिससे हम उनको मोड सकते है of our ear quite freely without the danger of breaking भी टूटती नहीं है आराम से इसको ऐसे मोड सकते है feel the end of your nose हमारे जो नक की जो tip होती है उसको आप छूप करके ऐसे देख सकते है ठीक है तो we can bend the nose easily हम अपनी नक को आराम से मोड सकते है there is a cartilage in the end of our nose तो हमारे जो नक का end point होता है जो tip होती है ठीक है वहाँ पे भी cartilage होती है it is presence of the cartilage which gives support and shape to our nose तो इससे भी हमारे नक को shape और support मिलता है from the above discussion we conclude that अब यह आपको देखेगा conclude that cartilage gives support and shape to organs like ears and nose इस तरह से cartilage जो होती है वो हमारे ear और nose को support और shape देती है cartilage is also found on the ends of the bones where they meet one another adjoint यानि कि जैसे मैं देखा जेता हूँ आपको यहाँ पे आप देखेए जैसे यह joint है तो यह joint जो होते है इन जगह पे भी end points पे भी क्या पाई जाती है cartilage पाई जाती है जिससे कि थोड़ा साई flexibly movement कर सके है चीक है आगे देखो cartilage is smooth कैसे होती है smooth होती है नरम होती है यह चिकनी होती है the layer of smooth cartilage reduces friction इससे होता क्या है कि जो friction होता या friction यानि कि जो घर्चन होता है दोनों में जो रगड जो होती है वो कम होता है ठीक है and allows the end of bones to move easily over each other without damaging them यह जो हड़ियां है आराम से वो एक दूसरे को पर move कर सकती है जहाँ पर joint होते हैं वहाँ पर in cartilage की help से thus cartilage is found in the joints of our body यानि कि हमारे body जो में जो joints होते हैं जगे पर भी cartilage पाए जाते हैं आगे देखो discs of cartilage are present between the various small bones यानि vertebrate of the backbone backbone जो होती है रीड के हड़ी जो होती है उसकी छोड़ी हड़ी होती है उनमें भी यह cartilage पाए जाती है इसी एक बज़े से हैं हमारे जो कमर जो है आराम से move कर सकती है अगे पीछे उपर नीचे जैसे move करेंगे इसको अगर ही cartilage नहीं होंगी तो हमारी जो radicate बिल्कुल स्टेट खड़ी रहेगी है ना एकदम लोहे के pipe की तरह है लेकिन ऐसा नहीं होता है ना वो move करती है आराम से तो cartilage के help से ही होता है the presence of cartilage disc between the vertebrae makes the backbone flexible जो हमारी backbone है वो कैसे हो जाती है flexible होती है so that it can bend इसलिए ये आराम से मोड सकती है the cartilage disc also absorbs the socks चीक है और ये जटकों को भी जहल सकती है ठीक है when we run jump or do other such activities ठीक है आराम से otherwise क्या होगा एकदम भी cartilage नहीं होंगी तो थोड़ा से भी जटका लगा गई गिर गए कहीं कुछ हो गया तो बैकवान जो भी है आपकी joint है जो हड़ी आए वो तूटने का डर उनका रहेगा ठीक है लेकिन cartilage के help से क्या होती है वो तूटती नहीं है चोटे भूटे जटकों को जिल जाती है देखो आगे joints of the body हमारे body में बहुत तरगे joints होते हैं इनके बारे में हम पढ़ेंगे आगे तो our skeleton is made up of hard and strong bones bones can not be bent ठीक है लेकिन हड्डियों को नहीं मोड़ सकते हैं cartilage तो मोड़ सकते हैं लेकिन हड्डियों का मोड़ नहीं सकते हैं ठीक है we can bend our body parts only at those places where two or more bones joint together ठीक है यानि हम अपने body parts को क्यावल वहीं से मोड़ सकते हैं जहां पर कोई joint होता है ठीक है या फिर वो cartilage वाली bone होनी चाहिए फिर such places are called joints जैसे हमारा गुटनी पैसे होता है कोहनी पैसे होता है ठीक है इस तरह के बहुत सतारे joint होते हैं हमारे body में है न गर्दन पे होता है for example we can bend our arm at the elbow कोहनी से मोड़ सकते हैं because the bones of the upper arm and the lower arm form are joint at the elbow ठीक है तो हमारा जो हाथ है जैसे इस जगह पे क्या होता है joint होता है तो हम आसानी से इस जगह से इसको मोड़ सकते हैं लेकिन आगर इस हाथ को आप इस जगह से मोड़ने कुशिश करोगी तो नहीं मोड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कोई joint नहीं होता है यहां से हम मोड़ सकते हैं हाथ को आ आप से मूव कर सकते हैं यहां से इसको मूवमेंट कर सकते हैं तो जिसन जगे पर joints होते हैं वहीं से आप मोड़ सकते हैं, ठीक है? If however our arm was one long bone from shoulder to wrist, then we could not bent our arm, okay? This point will become more clear from the following activities. तो यहां पर देगो simple activity बताएगी है, जिसमें मालो आप कोई लकडी का पट्टा या फिर कोई पाया पे इस तरह से आप बहांद लेते हो इस तरह से, ठीक है? तो आप इसको मोड़ने की कोशिश करेंगे, तो यहां से नहीं मोड़ीगा, okay? क्योंकि वो joint को आपने कैसा कर दिया? वो fix कर दिया, ठीक है? joint को fix कर दिया, लेकिन अगर यह हटा देंगे, तो आराम से यहां से moment हो सकता है, यहीं चीज़ इसमें समझा रहा है, ठीक है? तो चलिए, आगे शुरू करते हैं. तो यहां पर joint की definition दे रखी है, कि यह वो place यहां पर दो या दो से ज़्यादा अड़ियां क्या वरती हैं? मिलती हैं. ठीक है? उसको कहते हैं joint. Several types of joints occur in our human skeleton. तो हमारे body में कई तरह के joints होते हैं. Most of the joints allow the bones to move. जातर जो joints होते हैं, वो हमारे body के movement को allow करते हैं. मिला हमारे body वहां से move कर सकती है. ठीक है? The amount of the movement depends. अब वो movement कितना होगा? वो depend करता है on the type of joint. वो joint जो है, वो किस तरह का है? राइट? Thus joints of the bones help in body movement. तो हमारे जो chapter है, उसका नाम ही body movements है. तो वो joint की help से ही होता है. तो overall इस chapter में हमें क्या समझ जाना चाहरा है? कि joints जो है किस तरह के होते हैं, कि वो कैसे काम करते हैं, वो ही चीज हमें देखनी है. अगर वो चीज हमें समझ में आ जाएगी तो हमें समझ में आ जाएगा कि हमारे body जो है किस तरह से move करता है. यहां पर joints होंगे, वहीं से movement हो सकता है. For example, we can move our head, arms, hands, legs and feet because all these parts have bone joints. यहां पर joints होते हैं. If however our skeleton had no joints between various bones, then we could not move our body. अगर मानलो सोचो हमारे body में joints नहीं होते, तो पूरा नीचे से उपर तक क्या होता है? एक बस ठीक है, ऐसा का ऐसा ही रहता, ना हिलता ना डुलता, तो उस सरीर का फायदा भी नहीं होता है ना? तो joints होना बहुत जरूरी है हमारे body में. ठीक है? यहां पर हड्डियां आपस में जुड़ती हैं अब आप सोच रहे होंगे ही हड्डियां आपस में जुड़ती कैसे हैं है ना? क्या इनके बीच कोई phabical होता है? नो, phabical नहीं होता है. यहां पर क्या होता है? एक connective tissue होता है. एक तरह के खास तरह का mass होता है. जिसे हम कहते हैं ही ligaments. ठीक है? वो ligaments ही है जो इन हड्डियों का आपस में जोड़के रखता है. joints में काम आता है. ठीक है न? तो डिटेल में पढ़ेंगे ligaments के बारे में बाद में. ligaments connect however the elastic and so they can stretch to let the bones move at the joints easily. यहांने जो ligaments होते हैं यह एक तरह का tape होता है जो की flexible tape होता है. ठीक है? mask बना हुआ एक tape सा होता है, flexible होता है यार आमसे stretch हो सकता है. जैसे हड्डियां आपस में एक दूसरे से joint होकर की move कर सकती है. Another point to be noted is that the ends of the bones at joints are covered with a soft and smooth layer of cartilage. और इसके लाब क्या होता है, जहांपे भी हड्डियां होती है, हड्डी का end points होता है, वहांपे क्या होता है? एक cartilage का एक cover सा चड़ा हुआ रहता है. फिर वह cartilage आपस में एक दूसरे से जुड़ती हैं और ligament के tips के help से वह connect हो जाती है. The layers of cartilage allow the ends of the bones to move over each other smoothly without friction. तो इन cartilage और ligament के help से दौनों हड्डियां आपस में एक दूसरे पर move कर सकती हैं. ठीक है? This prevents damage to the ends of the bones due to wear and tear caused by rubbing over each other. इसका फादा ही होता है कि वह हड्डियां जब आपस में रगडेंगे. देखो आपको पता है, अगर मालो किसी भी चीज को आप रगड होगे, जैसे मालो आप लोहे काई कोई किसे काई, अगर आप इसको पत्थर पर रगड तो रगडने से क्या होगा? वो घिस जाएगा. है ना, तो सोचो अगर दौनों हड्डियों की बीच में कुछ नहीं होगा और वो केवल घिसेंगी, मालो एक दूसरे पर रगड एंगी, तो क्या होगा हड्डिया खराब हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, क्योंकि इन दौनों हड्डियों की बीच में क्या रहता है, cartilage लगा रहता है, है ना, जिसकी हर्प से क्या होता है, वो खराब नहीं होते हैं, लेकिन बहुत से आप में देखे होंगे, जिनके घुटने वगरा हम दर्द होता है, या फिर चलने फिर नहीं सकते हैं, है ना, तो उनकी joints में क्या होता है, वो cartilage जो है, वो क्या हो जाता है, फट जाता है, खराब हो जाता है, जिसकी हुझे से वो उनने, गुटनों में क्या होता है, दर्द होता है, है ना, joints में क्या होता है, joint pain होता है, तो आपको समझ में आ रहा होगा, क्यों joint pain होता है तब 3.1 ऐसे कि गाड़ियों में डालते हैं आपने देखा होगा इससे क्या होता है उसमें चिकनाइच बनी रहती है वह आपस में दूसरे से जव एक रग्ड खाते यह तो गिशते नहीं है न ऐसे हमारे joints होते हैं, वहाँ पर एक oil रहता है, ठीक है, between ends of the bones of a freely movable joint, जिसके वज़े से क्या होता है, वो रगड नहीं घाते हैं, वो आराम से चिकनाहट से चलते रहते हैं, है ना, this oily liquid lubricates the cartilage at the ends of the bones, इसके वज़े से क्या होता है, वो cartilage कैसे हो जाते हैं, चिकने हो जाते है ठीक है, oily हो जाते हैं, और वो एक दूसे से रगड नहीं काते हैं, and reduces friction even further, और इससे वज़े से एक तो घड़े के ऊपर cartilage चड़ा रहता है, इसके अलावा और क्या होता है, oil लगा रहता है उस जगे पर, जिसके वज़े से और चिकनाहट बनी जाती है, okay, in order to keep the diagram simple, we will not show the cart oil is in them, ठीक है, oil is liquid in them, यानि यह कहना चाहता है, जहाँ पर भी हम इन joints को देखेंगे, जैसे यहाँ पर joints को explain किया गया है, तो मैं आपको बता दूँ, जैसे यह हड़े है, तो हड़े की ऊपर क्या होता है, एक cartilage का कबर चड़ा रहता है, इसके ऊपर भी और इधर भी, और दौनों की बीच क्या रहता है, एक liquid भरा हुआ रहता है, ठीक है, और ligaments जो होते हैं, वो इस तरह से tape होते हैं, ऐसे यह चिप का रहता है, ठीक है, जिससे के हड़ी जो है, इस liquid को छोड़ करके भागे नहीं, ठीक है, मतलब इससे अलग नहीं हो, दौनों को joint कर दिया जाता ठीक है, जिससे के आगर आप मालो यहां पर ligament भी दिखाएगा, cartilage भी दिखाएगा, तो आपको कुछ भी देखेगा नहीं, यहां पर समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो diagram को simple किया गया यहां पर, तो हम details से देखेंगे के करके, वीडियो बहुत long हो गया आपका, लेकन आ बहुती इंट्रेस्ट आया हुआ, मज़ा आया हुआ, समझ में आगे हो काफी कुछ, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक लिए, बाई बाई, एंड चेक केर, थैंक्स वर वाचिंग